नमस्कर, नमो रागवाय, मित्र लोगसभा चुनाओ दोहजार चौबिस का समय चल्च पड़ा है। NDA वर्सेज इंडिया महागटवंधन बिल्कुल आमने सामने हैं। एक महागटवंधन विजित होगा और दूसरा महागटवंधन पराजित होगा। मैं आपके समक्च क्यों परसुत हुआ हूँ? कुछ ऐसे एसलोजिकल फैक्ट है जो सोचने के लिए बिवश कर रहा है। चुनाओं का पहला चरण हम पार कर चुके हैं और इस बार ऐसा सोचल मेडिया के माध्यम से भी जनकारी होती नजर आ रही है कि इस बार मानिनी प्रधान मंतरी मोधीची की लहर का भाव है। इस बार ऐसा भी अभासित हो रहा है जो फर्स्ट फेज का चुनाओं हुआ है उसमें वोटिंग की परसेंटेस कम है। अर्थात क्या परिवर्तन होना है? क्या रायनतिक मुल्य में कुछ बदलाव आना है? क्या चार जुन दोजर चौबिस को कुछ अप्रतियाश्चित रिजल्ट की प्राप्ति होनी है? शोशल मीडिया के माध्यम से बहुतेरे ऐसे वीडियो है और बड़े-बड़े विद्वानों का समू एक खठा हुआ है और ऐसी बाते सुनने को मिल रही है कि इस बार साइद बीजेपी बैक फूट पे है। मित्रों कुछ ऐसे एसलोजिकल फैक्ट हैं मैं कोई भी स्टेट्मेंट जारी करता हूँ फलादेश के रूप में कुछ बातों को आपके समख्च रखता हूँ तो मैं एसलोजिकल तर्क शक्ती का इस्तिमाल करता हूँ कुछ फैक्ट को समाने तरीके से बताने की कोशिश मे लगा राता हूँ मित्रों मेरे साथ बने रहिए और 4 जून 2024 तक क्या होना है इंडिये 0wn महागट बंदन में किस महागट बंदन की जीत होनी है और किन की हार होनी है क्यों ऐसा हो है कैसे ऐसा होना है इस तत्थ को एस लोजिकल फैक्ट को मैं आपके सामने रखने की इजाज़त चाहता हूं मित्रों मित्रों का समुधाय जब इकठा होता है या कई राजनेतिक पार्टी इकठी होती है तो मंगल की ही बात होती है और किसी प्लानेट से कोई लेना देना नहीं है अर्थात जब 18 जुलाई 2023 के उस महुर्ट काल में बड़ा शांदार महुर्ट था जब इंडिया जैसी महाकट बंधन अपने अस्तित में आई थी 18 जुलाई 2023 को पुष नचत्र था जो शनी का नचत्र है बड़ा शांदार नचत्र माना गया है और अभजीत महुर्ट की उस समय शारणी में बारवज दिन में या महाकट बंधन अपने अस्तित में आई कन्या लगन की महुर्ट कुंडली सामने आती है मंगल की जब बात होती है अर्थात हम कोई नमीन कारे करते हैं तो कई मित्रों को हमी कठा करके एक समुदाय बनाते हैं या कई राजनितिक पाटी कठा होके महाकट बंधन दिन मनाती है तो जो टार्गेट लक्ष की प्राप्ती होनी है अथ्वा नहीं होनी है इसको डिसाइड उस महुर्ट काल लगन कुंडले में मंगल डिसाइड करता है कि मंगल की वास्तिक पोजीशन क्या है यदि आप एस्टलोजर है तो मेरी बातों को आप सुन्दर तरीके इस समझ पाएगे उस महुर्ट भेला में काल खंड में जब इंडिया महाकट बंदन अपने अस्तित में आई थी कर्णिया लगन बुद के लगन चार्ट में मंगल मिर्तु भाव का अधिपती होता है और मंगल हानी भाव में ब्याय भाव ट्यल्थ हाउस में सुकुर के या इंडिया महाकट बंदन पीडित हो रही है चोटील हो रही है जब हम पार्टनर्शिप की बात करते हैं अर्था 26 पार्टियों का समूझ अब महाकट बंदन के रूप में आता है इंडिया महाकट बंदन का प्रारूप तैयार होता है या अपने अस्तित में आती है तो ज इंडिया महागटबंदन की कुंडली पाई गई है अर्थात सातवा हाउस जो पार्टनर भी हाउस का सुरी छमाचाऊंगा पार्टनर्शिप हाउस का जो लॉड ब्रियाश्पत है अल्री अस्टम मिर्तोभाव में राहों के साथ कंजक्शन मोड में गुरू चांडाल योग क निर्मिती करते हुए ब्रियाश्पत भी कमजोर हो गया है मित्रो यह तो किस विद्वान व्यक्ति विसेस ने उस नियत समय को बताया दिन के बारवजे यह लग्ण कुंडली बहतर कुंडली मेरे संग्यान में जो भी मेरी जानकारी है उसके तहत बहतर नहीं है चुकि इसरी क्रैटेरिया पर आते हैं तो 30 अक्टूबर को ही कहानी बदल चुकी है इंडिया महागटवंदन अंदर से तूठती नजरा रही है उसका बेसिक रिजन राहू है 30 अक्टूबर को उसी लग्ण कुंडली कन्या लग्ण की जन पत्रिका के साथवे हाउस में राहू ले जहां बिलकुल एक मित्र के समुदाय और पाटियों के समूह की बात जहां मंगल करता है वहां राहू छद्व प्रविर्ती का कारग्रह जो बाधित करने के लिए माना गया है जाना गया है और जब मंगल राहू साथ जब यूती बनाएंगे कंजक्शन मोड में रहेंगे अ मंगल राहू के साथ बैटता है तो मंगल के पावर में ब्रिधी होती है उसके प्रकृति सुभाव उसके नेचर उसके चारत्रिक भी सिस्ताओं में तेजी से ब्रिधी होती है वह ब्रिधिकारक मोड एक positive feedback result की भाती भी होती है और negative feedback result की भाती होती है अर्थात यह decide कैसे कर सकते हैं इंडिया महागटबंदन की लगन करन्या लगन की उस महूर्थ कुंडले में मिरत्व का अधिपती मंगल नौन बेनेफिसियल अर्थात खराब हाउस का लॉड मंगल होने से मंगल विरोधक ससाबित हो रहा है इंडिया महागडवंदन के अस्तित को समार्थ करने के लिए काफी है वहीं अगर हम भारती जन्ता पार्टी की जन्पत्रिका जो मिथून लगण की है वहाँ छटे हाउस का लॉड है जो प्रत्युकता का हाउस है अर्थात जहां मंगल और राहू का कंजक्शन मोड अंगारक योग बनता हुआ नजरा रहा है मानिनी प्रधारमंत्री मोदी जी का ब्रिश्चिक लगण और ब्रिश्चिक रासी अर्थात मंगल के लगण और मंगल के राशी के होते हुए मंगल इन्फोस पाउर एक पॉस्टिफ फीडबैक पाऊर दिता हुआ नजरा रहा है मानिनी पी जी के लिए वही भारती जनता पाटी को छटा भाओ जो प्रत्युकता हाउस का लॉड है मंगल वहाँ भी उन्फोस पाऊर दिता हुआ नजरा रहा है मित्रो मैं किसी पार्टी से तालुकात नहीं रखता आपको ऐसा लगता होगा कि मैं भारती जनता पार्टी का पचधर हूँ मैं एस्टलोजिकल फेक्ट की बात कर रहा हूँ कि इंडिया महागट बंधन की जब अपने अस्तित में आई 18 जुलाई 2023 के दिन के 12 बजे जो कन्या लगन की महुर्त कुंडली में सबसे खराब गरह मंगल जो मिर्तु भाव का अधिपती है जो उस दिन की महुर्त लगन जोंगल विराजमान है पाटनर्शिप का हाउस का स्वामी ब्रयाश्पत पिडित होके अस्टम में राहो के साथ गुरू चांडाल योका निर्मान कर रहा है तीस अक्टूबर को राहो अल्लेडी आ चुका है पाटनर्शिप के हाउस में बातित करने के लिए और 31 मई तक अ इंडिया महागडवन्दन के उस लग्ण मोहुर्त कुंडली की दशा के तहत शनी और केतु की दशाकाल में या महागडवन्दन आएगी जो शनी और केतु के जो कोरिलेशन ट्रांजिट फेज में चार जुन 2024 को बनते हुए पाए जा रहे हैं खडास्टक योक के तहत यह एक नेगेटिव फिडवेक रिजल्ट को प्राप्त करानी के जिमिदार बनते हैं मित्रो कन्या लग्ण की इंडिया महागडवन्दन की लग्ण कुंडली है अर्थात लगनेस बुद्ध वी उसी चार जुन 2024 को पंचांग देखिएगा लगनेस बुद्ध अस्त रहेगा कम बस्त रहेगा सुन से बाधित रहेगा अर्थात बुद्ध वी कमजोर रहेगा इंडिया महागडवन्दन को पीडित करने के लिए काफी होता हुआ नजरा रहा है यह चटा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ बुद्ध का मुलांग पांच है मित्रो नेमलोजी में थट पार्टी विसेश को भारी नुकसान होने वाली उस संभावकाल में महागडवन्दन के तहट जो पार्टी शामिल है वो पहुश्ती भी खुद को पाएगी मित्रो मुलांग पांच जो बुद्ध का मुलांग है बुद्ध चार जुन 2024 को अस्त प्राय पोजीशन में कमबस् बता रहा है जो एक संभावना के तहत मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि महागडवन्दन इंडिया की जो टोटल जो सीटों की संक्या होगी वह 140 अर्थाथ 140 के तहत खुद को सिमर्ती हुई पाएगी एक संभावे बेवस्था के तहत एक संभावना के तहत मैं आप एड कर सकते हैं अर्थाथ 131 टू अप टू 149 मित्रों लोग सभाव चुनाव 2024 एक ऐसा चुनाव है जो एक कैसी रहनतिक मुल्य गरिमा मैं मुल्य की बाते हो रही है और शोशल मीडिया के माध्यम से जो भारती जनता पार्टी के विरुद ऐसी बाते हो रही हैं मानेन तो कहानी कुछ और होती हुई नजर आती हुई दिखाई दे रही है मित्रों एक छोटी सी व्याख्यान के तहत मैं जोतीज आचारे प्रमिल चत्रविदी नमस्कार नमोरा घवाए